नमस्कार मैं दिक्षा सिंग बोल्सकाई में आपका स्वागत है कौक्रोच आपको भले ही पसंद ना हो या फिर आप उनसे डरते हो लेकिन चीन के लोगों के लिए यह एक कमाई का जरिया है जी हाँ आप सोचके हैरान हो रहे होंगे कि आखिर कौक्रोच से कोई कैसे कमाई कर सकता है लेकिन कौक्रोच संभावित औशदी गुडों के चलते चीनी उद्योग के लिए व्यावसाई का अउसर की तरह है चीन सहित कई एशियाई देशों में कौक्रोच को तल कर खाया जाता है लेकिन अब इनको बड़े पैमाने में पैदा किया जाने लगा है चीन के शीचांग शेहर में एक दवा कमपनी हर साल 600 करोड कौक्रोच का पालन करती है कौक्रोच को पालने के लिए बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनाई जाती है जिसमें उनके खाने पीने का इंतजाम होता है जिस बिल्डिंग में कौक्रोच को पाला जाता है उसका तापमान खाने की उपलपता और नमी पर नियंतरन रखा जाता है उनका लक्ष कम समय में ज्यादा से ज्यादा कौक रोज पैदा करने का होता है चीन के परंपरांगत दवाई के रूप में पिया जाता है इसका इस्तमाल दस उल्टी, पेट के अलसर, सास की परिशानी और अन्य बिमारियों के इलाज में किया जाता है बता दें कि वहाँ पर दवाई के लिए कौक रोज का पालन सरकारी योजनाओं का हिस्सा है और इसकी दवाई का अस्पतालों में इस्तमाल किया जा रहा है तो देखा आपने कि जहां पर हम लोग कौक रोज को देख कर मूँ बनाते हैं वही कई लोग इसका शर्बत पीना बेहत पसंद करते हैं